हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग निकले हैं घूमने और ये लोग डर रहे थे डॉगी से। हमारे यहाँ इतने सारे गली में डॉगी हैं, तो जोया बोली मम्मा सो रहा है, डरने की बात नहीं है, लेकिन हैदर बहुत डर रहा था। तो हम लोग को बस निकलते ही मिल गया ये रिक्शा, तो हम लोग जा रहे हैं आज घूमने के लिए। तो सबसे पहले तो हम अपनी बहन से मिलेंगे और फिर उनके साथ जाएंगे आज Jail Chai Bar. और ये ड्रामा कर रहा था छींकाने का, और मैं कह रही थी मत करो, और वो ड्रामा कर रहा था। तो बड़ा मज़ा आ रहा है क्योंकि ई रिक्शा मिल गया हम लोग को बिल्कुल घर से ही, और हम लोग जा रहे हैं अब घूमने के लिए। घूमने निकलेंगे हम लोग। आज हम लोग ने प्लान बनाया है कि आज हम लोग बाहर घूमने जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, धूप निकली हुई है, नहीं तो सर्दियों में तो कहीं हम लोग निकले नहीं हैं। अब धूप निकलने के बाद बहुत लंबे टाइम के बाद हम लोग जा रहे हैं, और करीब बहुत टाइम हो गया, शायद हम लोग इस साइड आए होंगे, अक्टूबर में आए होंगे शायद, नहीं अक्टूबर में नहीं आए, और इससे इसके बाद आए हैं, शायद नवंबर में आए हैं हम लोग, लेकिन तब इतनी ठंड नहीं थी। तो फाइनली हम लोग बहन के पास पहुंच गए। अब अपनी बहन के साथ हम जा रहे हैं उनकी ही गाड़ी में बैठकर Jail Chai Bar, और वो मेडिकल कॉलेज में रहती हैं और वहाँ से बहुत करीब है, तो वो हमें वहीं मिल गई थी। तो बस बस चले ही चले ही और पहुंच गए। तो मैं कह रही इतनी जल्दी पहुंच गए, तो बोली हाँ बिल्कुल पास में ही है और वो आती रहती हैं यहाँ पर। तो मैंने कॉल कर दी थी, मैंने कहा था मैं आ रही हूँ। तो फाइनली देखिए हम लोग पहुँच गए यहाँ पर Jail Chai Bar. पहली बार आए हम Jail Chai Bar, और देखिए मैं आपको पास से दिखाने की कोशिश कर रही थी, बिल्कुल जेल जैसा ही बना हुआ है। तो अभी तो मैं आपको ये गाड़ी के अंदर से बैठे बैठे दिखा रही थी, अब मैं निकली हूँ बाहर और देखिए ये Jail Chai Bar. बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, और हैदर को तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है रेस्टोरेंट में आने में। तो हैदर बहुत ज़्यादा खुश हैं। वैसे वो कहीं जाते नहीं हैं, लेकिन उनको मालूम हुआ कि हम लोग Jail Chai Bar जा रहे हैं तो वो तैयार हो गए। तो आज आप हम देखिए हमारे शहर Orai का Jail Chai Bar, और हमारे शहर में भी है Jail Chai Bar. तो फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं। ये मेरी बहन की बेटी है, Jail Chai Bar पहुंच गए। ये हमारे शहर Orai का Jail Chai Bar. तो आप देखिए Jail Chai Bar Orai, देखिए बिल्कुल जेल, बिल्कुल सेम जेल का बनाया है, हर जगह जेल लिखा है। देखिए यहाँ भी लिखा है Jail Chai Bar. और हैदर बहुत खुश हैं, कैप मिल गई है, हथकड़ी मिल गई है। तो यहाँ पर चोर बन गई हैं जोया और पुलिस बन गए हैं हैदर, और दोनों खेल रहे हैं। इन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा एंजॉय। और आप Jail Chai bar आएँ तो आप इंजॉय खूब करेंगे, मज़ा बहुत आएगा। मतलब आप कोई भी रेस्टोरेंट जाएँ, सीधे जाके बैठ जाए तो खाने पर ही ध्यान रहता है, लेकिन आप यहाँ का पूरा जेल बनी हुई है तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है देखने में, बहुत ज़्यादा एंटरटेनिंग लग रहा है और मूड फ्रेश हो जाए यहाँ पर आके। तो इन बच्चों को बहुत मज़ा आ रहा है, बच्चे बहुत खेल रहे हैं। और हमारे शहर Orai में ऐसी ऐसी चीज़ें अब हो गई हैं, बहुत <laughs> अच्छी बात है। देखिए अब Jail Chai bar भी हमारे यहाँ खुल गया है और आप आएँ तो Orai कभी भी तो यहाँ पर ज़रूर आइएगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। देखिए बच्चे कितना मज़ा कर रहे हैं, जोया शैतानी कर रही है और <laughs> हैदर चुप करा रहे हैं, वो पुलिस बने हुए हैं और उसको तो पुलिस बनने ही नहीं दे रहा, उसको भी बहुत मज़ा आ रहा है हथकड़ी पहन के जेल के अंदर घुस के। तो देखिए <laughs> हैदर पूरा संभाले हुए हैं जेल के अंदर। बस हैदर, जोया और इशी तीनों खेल में बिल्कुल मस्त हैं, तीनों को बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। हैदर क्या करते हैं, थोड़ी थोड़ी देर बाद इन लोगों को बंद कर देते हैं, बस हैदर यही करते हैं। सजावट देखिए आप, नया खुला है देखिए, और बहुत ज़्यादा अच्छी सजावट है हर जगह, बिल्कुल बिल्कुल जेल, इतनी खूबसूरत जेल, जेल में मतलब सब डरते हैं लेकिन यहाँ सब आना चाहेंगे, ऐसी जेल में सब आना चाहेंगे। देखिए कुर्सी के कलर भी वही जेल के कलर के जैसे ही हैं, पीला है, ब्लैक है, और <laughs> हैदर भी ऐसे कपड़े पहना है आज। अब यहाँ मेनू में देख रहे थे कि क्या, तो हम लोगों ने इलायची वाली चाय ली और चॉकलेट चाय ली। वो चॉकलेट चाय बहुत ज़्यादा टेस्टी थी, वो हैदर के लिए ऑर्डर की थी। जोया ने मना कर दिया, जोया बोली मैं चाय नहीं पीऊँगी। तो हम लोग ऑर्डर कर रहे थे चाय, और फिर चाय में कहाँ इन लोगों का मन भरता है, फिर तो दूसरी चीज़ लेंगे, तो हमने कहा पहले चाय पी लेते हैं फिर बाद में कुछ और ऑर्डर करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना मज़ा आ रहा है, बच्चे कितना इंजॉय कर रहे हैं। बस मैं तो यहाँ की खूबसूरती देख रही हूँ और <laughs> पहली बार जी इतनी खूबसूरत जेल देख रही हूँ।
हम लोग जेल के अंदर बैठे हुए हैं, जेल के अंदर हम लोग चाय पी रहे हैं। तो यहाँ जोया कह रही है कि बच्चे चाय नहीं पीते हैं, हैदर की आ गई चॉकलेट टी और हम लोगों की आ गई इलायची टी। तो बच्चे बस बहुत मज़ा आ रहा है उनको। चाबी भी है हथकड़ी की, बिना चाबी के नहीं है, तो बहुत मज़ा आ रहा है। चाबी चाबी भी और देखिए डंडी भी है, कैप भी है, तो छड़ी है, सब है। और बच्चे बस मज़ा आ रहा है। देखिए पूरी मतलब फुल मस्ती। और वहाँ के ओनर हैं, कुछ कह भी नहीं रहे हैं, बच्चे शैतानी कर रहे हैं, हम लोग को ही टोकना पड़ रहा है। नहीं, आपको फुल मस्ती कीजिए, ओनर बिल्कुल नहीं चिल्लाते हैं। तो हम लोगों ने चाय पी ली थी और मतलब मैं पी रही थी, इन लोगों ने चाय पी ली थी और इन लोगों ने ऑर्डर किया है। तो देखिए सब चाय पी चुके हैं, बस मैं ही रह गई हूँ। और इन्होंने इस special jail special pizza order किया है। तो ये उन्होंने बताया कि ये इनकी जेल का स्पेशल Pizza है, तो वही ऑर्डर किया है। मैं देख रही थी और यहाँ पर क्या क्या है, क्योंकि नाम है Jail Chai Bar, लेकिन आपको यहाँ सब मिलेगा। नूडल्स भी मिलेंगे, कॉफ़ी भी मिलेगी, हर चीज़ है, सैंडविच भी है, तो सभी चीज़ें हैं। और मतलब फुल एंजॉय, आप <laughs> पिकनिक मनाने आए तो यहाँ पर आ जाइए जेल के अंदर। <laughs> ये देखिए जब तक हम लोग यहाँ पर रहे, बस ये लोग ऐसे इधर से उधर खेलते रहे। बस इन लोगों को लग रहा था इन लोगों को खेलने की एक बहुत अच्छी जगह मिल गई है और खूब शैतानी कर रहे थे दोनों, खूब उधम कर रहे थे। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना है Jail Chai Bar, जितनी तारीफ़ की जाए कम है। और बहुत देखिए सभी चीज़ें हैं यहाँ पर। यहाँ से बाहर का नज़ारा भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। पास ही में मेडिकल कॉलेज है और भी पास में बहुत सारे रेस्टोरेंट हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट हैं यहाँ पर। पहले इतने रेस्टोरेंट नहीं थे, गिनती के दो तीन रेस्टोरेंट थे हमारे शहर में, लेकिन अब धीरे धीरे बहुत सारे रेस्टोरेंट खुल गए हैं। और ये मेडिकल साइड में बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट खुल गए हैं, क्योंकि यहाँ लोग आते हैं। मेरी बहन ही है नर्स, तो वो बताती हैं कि वही ज़्यादातर आती हैं इस तरफ, तो इस वजह से डॉक्टर नर्स हैं तो यहाँ पर आते ही होंगे। इस वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट खुल गए हैं।
सो गाइस, हम लोग यहाँ पर खूब इंजॉय कर रहे हैं, आप देख सकते हैं जोया और हैदर को। और हम लोग यहाँ पर हैं Jail Chai Bar, और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बहुत सुकून की जगह है। और पूरा इन्होंने तैयार किया है जेल जैसे जेल मैं आपको दिखा चुकी हूँ सब।
गाइस मुझे जेल की चाबी मिल गई इसलिए।
तो बस ये लोग ऐसे इंजॉय कर रहे हैं। चाय हम लोग ने पी ली है, अब ऑर्डर लगाया है Pizza, तो अब हम लोग Pizza खाएंगे। तो Pizza रेडी हो रहा है जब तक हम लोग यहाँ इंजॉय कर रहे हैं।
तो बड़ी मुश्किल से इनको इंस्पेक्टर की कैप मिली है, बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही है, नहीं तो इनका हमेशा मूड ख़राब रहता है। बच्चों को ऐसी जगह लाना चाहिए, बच्चे मोबाइल में ही लगे रहते हैं, उनको घूमना फिरना चाहिए, इसलिए मैं उनको बाहर निकालने लगी हूँ। और मैंने प्लान बनाया था चलो हम लोग को we mart जाना था, साठ परसेंट ऑफ था, लेकिन हम लोग फिर यहाँ घूमने आ गए। और यह देखिए ये आ गया जेल स्पेशल Pizza, और गर्मा गर्म Pizza, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। इसका टेस्ट स्मोकी टेस्ट है, इसमें स्मोकी टेस्ट फ्लेवर दिया गया है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, गर्मा गर्म है। और जोया पनीर नहीं खाती है तो पनीर हटा रही है, उसको पनीर बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और हैदर को टेस्ट पसंद आया Pizza का। Pizza वाकई में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, जेल स्पेशल Pizza है और बहुत ज़्यादा यमी यमी है। हम लोग खाना खा के आए थे, पेट भरा हुआ था, लेकिन फिर भी ऑर्डर हैदर और जोया ने लगवा दिया। तो बहुत ज़्यादा एंजॉय किया, बहुत मस्ती की। देखिए आप Jail Chai Bar पर सब जगह देखिए आप देख सकते हैं इसकी खूबसूरती। और अब हो गया है जाने का टाइम, अब हम जाएंगे, फुल मस्ती करके जा रहे हैं, पैसा वसूल कहेंगे इसको। और मज़ा आ गया है यहाँ आकर घूमने का, और आएंगे आगे भी आएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छी जगह है यहाँ पर और सुकून बहुत है। तो अब हम जाएंगे घर की ओर। तो पहले तो मैं फिर से लूँगी नारियल पानी, वो मेडिकल कॉलेज के गेट पर ही मिलता है, तो वहाँ जाएंगे और वहाँ से लेंगे, फिर वहाँ से सीधे ई रिक्शा करेंगे और घर चले जाएंगे। तो अब हम जा रहे हैं, अभी तो बहन के साथ गाड़ी में चले जाएंगे मेडिकल कॉलेज तक, उसके बाद सीधे फिर ई रिक्शा करेंगे और सीधे घर। तो फाइनली हम लोग घर पहुंच गए हैं। नारियल पानी लेकर आए थे, ताज़े ताज़े नारियल पानी बच्चे एंजॉय कर रहे हैं, बच्चों को बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। नारियल पानी इन लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया, कल पिया था, उसके बाद आज फिर ले आए तो आज फिर पी रहे हैं। और अच्छा है, हेल्दी होता है और बहुत ज़्यादा आज ताज़े ताज़े हैं तो टेस्ट अच्छा है।
सो गाइज़ आपने देखा आज हम लोग गए थे Jail Chai Bar और वहाँ पर सब जेल की तरह बना हुआ था, मैंने आपको सब दिखाया। और फिर हम मैं घर आ गई और घर आने के बाद आपने देखा कि इन लोगों ने नारियल पानी पिए, क्योंकि हम लोग वहाँ से नारियल पानी लेकर आए थे।
उसके बाद फिर मुझे आया तेज़ बुखार और बदन दर्द हो रहा था। तेज़ तो नहीं कहेंगे, लेकिन वो तकलीफ़ वाला जो हरारत होती है और एकदम तकलीफ़ होती है वो था। तो फिर मैं लेट गई और मैं सोच रही थी रात में मेडिसिन खाऊंगी, लेकिन फिर मुझे एकदम चक्कर आने लगे और इस वजह से फिर मैंने मेडिसिन खा ली। तो अब मैं अच्छा फील कर रही हूँ। तो साढ़े आठ बज गए, अभी तक मैंने रोटी नहीं बनाई है, मैं रोटी बनाऊँगी अभी, क्योंकि तबीयत मेरी सही नहीं थी। तो तबीयत ख़राब की वजह से मैंने रोटी नहीं बनाई थी, लेकिन अब मेडिसिन से काफ़ी आराम है। तो अभी मैं रोटी बनाऊंगी। और जोया पापा कहीं निकल गए, अभी आए थे, आके फिर बोले अभी थोड़ी देर में आ रहा हूँ, अब फिर कहीं निकल गए, मालूम नहीं कहाँ निकल गए, आते ही होंगे। दूध आ गया है, जोया दूध देख लो बेटा, दूध मैं खोलने को रख दिया और वहीं खड़ी रहना। तो मैं आ गई यहाँ वीडियो बनाने के लिए और दूध मैं खोलने को रखा है, क्योंकि आज मैंने दोपहर में मना कर दिया था दूध के लिए कि आज दूध शाम को भेजना, और शाम को अब लेट हो गया दूध, क्योंकि पता नहीं रीज़न मुझे नहीं मालूम है, मेरे जहाँ से आता है तो उन्होंने बताया कि उनको लगा कि पहुँच गया, फिर मैंने कॉल की तो मालूम हुआ कि वो नहीं आया। तो अब दूध आ गया तो मैं जल्दी जल्दी उसको खौला रही हूँ, तो इतना ठंडा हो जाए कि मैं चाय बना सकूँ, क्योंकि अब चाय का साढ़े आठ बज गया। आज अगर मेरी तबीयत ख़राब नहीं होती, मैं लेट नहीं होती, तो फिर चाय तो बनने का टाइम हो गया था, पौने नौ, नौ बजे तक चाय बनी जाती है। तो अब दूध खौल रहा है, दूध खौलेगा थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो अब चाय का हो जाएगा। इसलिए मैं तेज़ पे नहीं तो मैं हल्के पे इंडक्शन पे रखी थी, मैं तेज़ पे रखी है, क्योंकि मैंने कहा यहाँ रोटी बनाती रहूँगी, यहाँ दूध देखती रहूँगी, उसके बाद इन लोगों को खाना भी देना है। मैंने भी खाना नहीं खाया तो मुझे भी बहुत तेज़ अब भूख लगाई है, तो मैं भी खाना खाऊंगी। आज बहुत ज़्यादा इंजॉय किया हम लोगों ने, बच्चों ने, सब ने, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। और जाना चाहिए बीच बीच में घूमने के लिए, माइंड हल्का हो जाता है। अभी फिर प्लान बनाया है हम लोगों ने जाने का। हमारे यहाँ दाल बाटी भी, पहले यहाँ बाटी नहीं मिलती थी, मेरी नंद के यहाँ बाटी उनके यहाँ वो लोग बनाते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो हमारे यहाँ तो बनती भी नहीं थी और मिलती भी नहीं थी, तो अब मालूम हुआ कि यहाँ पर दाल बाटी भी मिलने लगी हैं। तो अब जाऊँगी किसी दिन दाल बाटी खाने के लिए, तो फिर आपको दिखाऊँगी। और जल्दी जाएंगे हम लोग दाल बाटी खाने के लिए, और बहुत जल्दी प्रोग्राम बनाएंगे, क्योंकि गर्मी भी आ रही है और रमज़ान भी आ रहा है, फिर कहीं नहीं निकल पाएंगे गर्मी में, बिल्कुल नहीं निकल पाएंगे। तो जल्दी जाएंगे, दाल बाटी खाएंगे, आपके साथ शेयर करेंगे, आपको दिखाएंगे कि कहाँ गए थे। तो अब मैं जा रही हूँ रोटी बनाने के लिए, और आज का वीडियो हम यहीं एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें। So bye bye.